Hello children, hello all of you. हम आपको एनसीईआरटी क्लास थर्ड की हिंदी करा रहे हैं, जिस सीरीज में आज हम ट्वेल्थ चैप्टर करने वाले हैं, बारहवां चैप्टर करने वाले हैं और ये बारहवां चैप्टर आपका साहसी बालिका का है, ठीक है। तो आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे साहसी बालिका के बारे में और आप ध्यान से वीडियो को देखिएगा। हम चैप्टर पढ़ने के बाद में हम क्वेश्चन आंसर भी करेंगे, तो आपका पार्ट जब कंप्लीट हो जाएगा तो क्वेश्चन आंसर एक्टिविटी भी हम करेंगे। तो आप वीडियो में बने रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज पंद्रह अगस्त है, स्कूल में उत्सव मनाया जा रहा है, है ना। पंद्रह अगस्त को, छब्बीस जनवरी को उत्सव मनाया जाता है स्कूल में। खूब भीड़ भाड़ है, कोई आज़ादी की कविता सुना रहा है, कोई आज़ादी का गीत। अध्यापक जी ने भी एक कहानी सुनाई, ठीक है। अध्यापक जी हैं वो भी एक कहानी सुना रहे हैं, बच्चे तरह तरह की कविताएँ सुना रहे हैं। बच्चों, एक छोटी लड़की थी, उसका नाम मैना था। उम्र थी सात साल। उसके पिता का नाम नाना फड़नवीस था। नाना साहेब, नाना साहेब जिन्हें कि जो फड़नवीस थे उसके पिता, उन्हीं को नाना साहेब भी कहा जाता था, ठीक है। जो नाना फड़नवीस बच्चे के पिता थे, इनका नाम क्या था? मैना के पिता थे, उन्हीं उन्हीं को नाना साहब भी कहा जाता था। ये नाम आप याद रखिए, आपको क्वेश्चन में भी लिखने होंगे। नाना साहेब देश की आज़ादी चाहते थे, नैना भी आज़ादी चाहती थी। अंग्रेज इस बात पर उसके पिताजी से नाराज थे। उन्होंने नाना साहब को नाना साहब के महल में आग लगवा दी थी। तो अंग्रेज क्योंकि नाराज थे, तो अंग्रेजों ने नाराजगी का कारण जो नाना साहब थे उनके महल में उन्होंने आग लगवा दी थी अंग्रेजों ने। तो अंग्रेजों ने किसके महल में आग लगवाई थी? ध्यान रखिएगा, नाना साहब के महल में आग लगवाई थी, ठीक है। नाना साहब का पूरा नाम क्या था? फड़नवीस था, ठीक है। नाम भी आप याद रखिए, क्वेश्चन में आएगा। नाना साहेब जलते हुए महल में से निकल गए। नैना भी किसी तरह जलते हुए महल से बाहर आ गई। यहाँ देखो एक महल की पिक्चर आपको दिखाई दे रही होगी। एक छोटी सी बच्ची आग से बचने के लिए कैसे भाग रही है महल से। तो ये जो बच्ची आपको दिखाई दे रही है यही कौन है? यही नैना है, ठीक है।
ये जो बच्ची है, इसी का, ये कौन सी बच्ची है, इसका नाम आप याद रखिएगा, इसका नाम क्या है, मैना है, ठीक है, मैना इसका नाम है। बाहर आते ही उसे अंग्रेज सैनिक ने पकड़ लिया। वे उसे जनरल के पास ले गए। जनरल ने मैना से पूछा, लड़की तुम्हारा क्या नाम है? मैना उस आ, किसकी लड़की हो तुम? तो अंग्रेजों ने उसका नाम पूछा तो उसने अपना नाम बताया कि मेरा नाम मैना है। तो अंग्रेज पूछने लगे कि तुम किसकी लड़की हो? तो मैना बताती है कि नाना साहब की मैं लड़की हूँ। नाना साहब की, अच्छा तो तुम हमारे दुश्मन की लड़की हो। तो अंग्रेज क्या कहते हैं, तो कोई नैना है, ठीक है, और ये दोनों अंग्रेज खड़े हैं। तो अंग्रेज बोलते हैं, जब नैना बताती है कि वो किसकी बेटी है, तो अंग्रेज बोलते हैं अच्छा तो तुम मेरे दुश्मन की लड़की हो, तुम्हारे पिताजी देश की आज़ादी चाहते हैं, क्या तुम भी यही चाहती हो? नैना से पूछते हैं कि तुम, तुम्हारे पिताजी तो देश की आज़ादी चाहते हैं, क्या तुम भी ऐसा ही चाहती हो? तो नैना कहती है क्यों नहीं चाहती, अपने देश की आज़ादी किसे प्यारी नहीं होती, तो तुम भी अपने देश की आज़ादी के लिए लड़ोगी। अंग्रेज कहते हैं तो तुम भी देश की आज़ादी के लिए लड़ोगी? जरूर लड़ूंगी। नैना कहती है जरूर लड़ूंगी। मैना निडर होकर बोली। मैना का उत्तर सुनकर जनरल क्रोध से बोला, इस लड़की को आग में झोंक दो। ठीक है, तो अंग्रेज कहने लगा कि इस लड़की को भी आग में झोंक दो, क्योंकि मैना जो थी वो भी आज़ादी चाहती थी। जनरल का आदेश सुनकर एक अफसर मैना से बोला, लड़की क्षमा मांग लो, कह दो कि तुम्हें आज़ादी नहीं चाहिए। मैं क्षमा नहीं मांगूंगी। मैना ने कहा कि मैं क्षमा नहीं मांगूंगी, मुझे अपना देश प्यारा है, मुझे इसकी आज़ादी प्यारी है, मैं देश की आज़ादी के लिए लड़ूंगी, जरूर लड़ूंगी। ठीक है, नैना कहती है कि मुझे अपना देश प्यारा है, देश की आज़ादी प्यारी है और मैं अपनी देश की आज़ादी के लिए ज़रूर लड़ूंगी। मैना के उत्तर से जनरल और भी चिढ़ गया। उसने आदेश दिया, अब देर मत करो, फौरन इसे आग में झोंक दो। ठीक है, ये सारे जो सैनिक हैं ये इसको देखो पकड़े हैं, मैना को पकड़ के आग में झोंकने के लिए जा रहे हैं।
बच्चों, सैनिकों ने मैना को पकड़कर आग में झोंक दिया। ठीक है, ऐसे कितने जो सैनिक थे उन्होंने मैना को आग में झोंक दिया। मैना ने हँसते हँसते प्राण दे दिए, लेकिन वह हम सभी को एक पाठ पढ़ा गई। ठीक है, उसने हँसते हँसते देश की आज़ादी के लिए अपनी जान दे दी, लेकिन वो हम सभी को पाठ सिखा गई कि हमें देश की आज़ादी के लिए, देश की आज़ादी के साथ समझौता नहीं करना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे कुछ आपको शब्द दिए गए हैं, उनके अर्थ हैं, चलिए इनको देख लीजिए जो आपको याद भी रखने हैं। उत्सव का मतलब होता है जलसा, आनंद का कार्य। ठीक है, पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त कहते हैं भारत की आज़ाद होने के दिन को, भारत के आज़ाद होने के दिन को पंद्रह अगस्त कहा जाता है। आज़ादी कहते हैं स्वतंत्रता को, आज़ादी का मतलब क्या है? स्वतंत्रता। जनरल जनरल कहते हैं सेना का अफसर, ठीक है, जनरल सेना का अफसर कहलाता है। आदेश का मतलब होता है आज्ञा, ठीक है। दुश्मन कहते हैं शत्रु को, दुश्मन किसे कहते हैं? शत्रु को कहा जाता है। निडर का मतलब होता है जो डरे नहीं, ठीक है, उसे निडर कहा जाता है। उच्चारण के लिए अब आपको इस, इन शब्दों को बोल बोल के देखना है। पंद्रह अगस्त, स्कूल, उत्सव, अंग्रेज, अध्यापक, ठीक है। सोचिए और बताएँ। अब यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं जिनको आपको आंसर बताना है। जैसे पहला क्वेश्चन क्या है? साहसी बालिका का नाम क्या था? तो साहसी बालिका का क्या नाम था? तो आपको याद होना चाहिए कि साहसी बालिका के नाम क्या था। तो उसका नाम, साहसी बालिका का नाम आप लिखेंगे कि साहसी बालिका का नाम मैना था। ठीक है, आप क्या लिखेंगे कि साहसी बालिका का नाम मैना था। वीडियो रोक कर लिख लीजिएगा। दूसरे में क्या पूछा गया है? बालिका के पिताजी का नाम क्या था? तो बालिका के पिताजी का नाम क्या था? हमने देखा था कहानी में। तो आप लिखेंगे बालिका के पिताजी का नाम नाना फड़नवीस था। ठीक है, ऐसे वीडियो रोक रोक के आप लिख लीजिएगा। तीसरे में क्या पूछा गया? तीसरे क्वेश्चन में साहसी बालिका को साहस की शिक्षा किससे मिली थी? ठीक है, साहसी जो बालिका थी उसे साहस की शिक्षा किससे किससे मिली थी? तो आप लिखेंगे उत्तर में कि साहसी बालिका को साहस की शिक्षा अपने पिता से मिली थी। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे आपको कुछ दिए गए हैं क्वेश्चन जिनको आपको बताना है, सही और गलत बताना है। सही उत्तर का क्रमांश कोष्टक में लिखें। ठीक है, जो उत्तर आपको सही आपको लगता है वो उसमें आपको टिक कर दीजिए या फिर लिख दीजिए। तो यहाँ पे पहला दिया गया है, विद्यालय में किसका उत्सव मनाया जा रहा था? तो विद्यालय में किसका उत्सव मनाया जा रहा था? जन्माष्टमी का? बिल्कुल नहीं। शिक्षक दिवस का नहीं। गणतंत्र दिवस का नहीं। स्वतंत्रता दिवस का, ठीक है। तो किसका उत्सव मनाया जा रहा था? स्वतंत्रता दिवस का उत्सव मनाया जा रहा था। नहीं याद रहे तो आप स्टोरी में वापस से देख लीजिए, स्टोरी ऊपर आके देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ देखो बताया गया है पंद्रह अगस्त का उत्सव स्कूल में मनाया जा रहा था, ठीक है। पंद्रह अगस्त का उत्सव जो कि ये आज़ादी की कविता के लिए है। अध्यापक जी कहानी सुना रहे थे, ठीक है। तो दूसरे का आंसर में आप अध्यापक जी लिखेंगे। इस तरह से आप कहानी से देखकर भी लिख सकते हैं, तो, तो आप लिख लीजिएगा। अब दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा है, उत्साह की कहानी कौन सुना रहा था? तो उत्साह की कहानी कौन सुना रहा था? अध्यापक जी सुना रहे थे, तो आप टिक कर लीजिएगा, ऐसे टिक लगा लीजिएगा। चलिए रिक्त स्थान भरने हैं। अब आपको यहाँ पे रिक्त स्थान भरने हैं, तो क्या क्या भरेंगे? आग, आज़ादी, झोंक, जनरल और फड़नवीस, ठीक है। ये शब्द यहाँ पे दिए गए हैं जो आपको इनमें रिक्त स्थानों में भरने हैं। तो पहला क्या है, सैनिकों ने मैना को पकड़कर क्या किया था? मैना को पकड़कर, मैना को पकड़कर आग में झोंक दिया था, ठीक है। तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पे? मैना को पकड़कर आग में झोंक दिया था। तो आप यहाँ पे पहले में आप क्या लिखेंगे? आग लिख लीजिएगा, ठीक है, आग लिख लेना यहाँ पे, और इसमें आप लिख लेना झोंक दिया गया था, ठीक है, झोंकना, ऐसे आप लिख लीजिएगा, झोंक दिया था, है ना, उन्होंने पकड़ के आग भी झोंक दिया था ना नैना को। खा में क्या लिखेंगे? मुझे अपनी प्यारी है, क्या प्यारी है? नैना ने क्या बोला था? क्या प्यारी है? आज़ादी प्यारी है। तो नैना ने बोला था मुझे अपनी आज़ादी प्यारी है, तो यहाँ आप लिखेंगे आज़ादी, ठीक है, आज़ादी लिख लीजिएगा ऐसे, आज़ादी लिख लेना। गा में क्या लिखेंगे? अपने पिता का नाम नाना था, ठीक है, उसके पिता का नाम नाना था, ठीक है। तो पूरा नाम क्या था? नाना, नाना फड़नवीस था। तो आप यहाँ पे नाना के बाद आप क्या लिख लेंगे? यहाँ पे फड़नवीस लिख लीजिएगा, ठीक है, नाना फड़नवीस के पिता का नाम था। फिर धा में क्या लिखेंगे? उसे डैश के पास ले जाया गया। किसके पास ले जाया गया था? जर्नल के पास ले जाया गया था। तो इसमें आप क्या लिखेंगे? जर्नल लिख लेंगे, जन, ठीक है, ऐसे लिख लीजिएगा, सही से लिख लीजिएगा आप, जर्नल लिख लीजिएगा। तो इस तरह से आप इन्हें पूरा कर सकते हैं। चलिए और क्वेश्चन देखते हैं। तीसरे में क्या बताया गया है? स्कूल में उत्सव किस प्रकार से मनाया जा रहा था? तो स्कूल में उत्सव जो है कैसे मनाया जा रहा था?
तो आपको बताना है कि स्कूल में उत्सव धूमधाम से मनाया जा रहा था। ठीक है, आप वीडियो रोक के आंसर लिख लेना। आई होप आपका आंसर डिस्प्ले हो रहा होगा। तो उत्तर में आप क्या लिखेंगे? स्कूल में उत्सव धूमधाम से मनाया जा रहा था, ये तीसरे का उत्तर है। चौथे में क्या आपको बताना है? अंग्रेज मैना के पिताजी से क्या क्यों नाराज़ थे? ठीक है तो मैना के पिताजी से अंग्रेज़ क्यों नाराज़ थे? तो आप चौथे का आंसर लिखेंगे कि मैना के पिताजी अंग्रेज़ों से आज़ादी चाहते थे, इसलिए अंग्रेज़ उनसे नाराज़ थे। ठीक है तो इस तरह से वीडियो रोक के आप लिख लेना। पांचवे में क्या पूछना है? पूछा है आपसे, जनरल मैना से क्यों चिढ़ गया था? तो जनरल मैना से क्यों चिढ़ गया था? तो आप लिखेंगे उत्तर में कि मैना के क्षमा मांगने से मना करने पर जनरल मैना से चिढ़ गया था। ठीक है, सिक्स में, छठे में जनरल ने सैनिकों को क्या आदेश दिया था? तो क्या आदेश दिया था? तो आप छठे में उत्तर लिखेंगे छठे का, जनरल ने सैनिकों को आदेश दिया कि वे मैना को फौरन आग में झोंक दें। ठीक है, तो आप लिख लीजिएगा ऐसे। सातवें में क्या पूछा है? मैना हमें क्या पाठ पढ़ा गई? तो मैना हमें क्या पाठ पढ़ा के गई थी? मैना आज़ादी के लिए हमें बलिदान और साहस का पाठ पढ़ाकर गई थी। ठीक है, आठवें में क्या पूछा है? पाठ के आधार पर मैना के गुण बताइए। अब आपको इसमें पाठ के आधार पर मैना के गुण बताने हैं। तो चलिए देख लेते हैं मैना के गुण क्या-क्या थे। पाठ के आधार पर मैना में देश प्रेम, निडरता, साहस, वीरता, त्याग और बलिदान जैसे गुण थे। ठीक है, नौवें का और लास्ट ये क्वेश्चन है आपका, मैना के प्राण देते समय भी हँसी का क्या कारण था? ठीक है, मैना मैना जब प्राण दे रही थी तब भी वो हँसते हँसते उसने प्राण दे दिए थे अपने, तो क्या कारण था? प्राण देते समय हँसते हुए मैना अंग्रेजों को यह संदेश देना चाहती थी कि देश की आज़ादी के लिए बलिदान होने में हमें गर्व है। ठीक है, इसे आप लिख लीजिएगा वीडियो रोक के। चलिए अब भाषा की बात, यहाँ पे आपको कुछ ग्रामेटिकल लिखने हैं। ठीक है, ये आपका होमवर्क है, मैं आपको समझा देती हूँ, पर आप कीजिएगा कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको आए कि नहीं। यहाँ पर रा और उ मिलके छोटे उ की मात्रा बनती है। ठीक है, तो इस छोटे उ की मात्रा के से आपको चार शब्द बनाने हैं, जैसे कि रुपया लिखा हुआ है, रा प्लस उ मिलकर रू बनता है, ठीक है? तो रुपया ऐसे आपको यहाँ पे और शब्द बनाने हैं तो आप लिख सकते हैं, रूप लिख सकते हैं, ठीक है? जैसे रुपया लिखा है, ऐसे रूप लिख सकते हैं, ऐसे बहुत सारे शब्द आप बना सकते हैं। रा और में बड़े ऊ की मात्रा लगा के आपको क्या बनाना है? बड़े ऊ की मात्रा लगा देंगे तो बड़ा ऊ बन जाएगा, बड़े ऊ की मात्रा बनेगी। की मात्रा से चार शब्द यहाँ पे आपको बनाने हैं, जैसे कि रा प्लस बड़ा ऊ इक्वल टू रू होता है, जैसे रूप, ठीक है? इसी तरह से आपको और शब्द बनाने हैं तो आप बनाने की कोशिश करिएगा और फिर कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको आए कि नहीं आए, ठीक है? चलिए, आप कह रहे हैं अब आपको इसमें क्या करना है, अपने आस पड़ोस में उन महिला पुरुषों की सूची तैयार करें जिन्होंने कोई विशेष साहसी कार्य किया हो, ठीक है? तो आप जहाँ भी रहते हैं वहाँ अगर कोई ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने कोई बहादुरी का काम किया है, कोई खास काम किया है, विशेष काम किया है, तो, तो उनके बारे में आपको लिखना है, तो आप लिख के बताइएगा। कमेंट बॉक्स में आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि ऐसे अगर कोई आपके आसपास कोई ऐसे व्यक्ति हैं तो। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, नाम और किया गया साहस का कार्य आपको बताना है, ठीक है? तो आप अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं या स्टोरी में देखकर लिख सकते हैं, आपको जैसे भी ठीक लगे, ठीक है? तो कुछ एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता देती हूँ, बाकी आपको लिखने हैं। जैसे कि ऊपर एक दिया गया है नाम, किया गया साहस का कार्य, ऐसी स्वाति आग से परिवार को बचाया, ठीक है? किसी ने अगर किसी को आग से बचाया है आप उसके बारे में लिख सकते हैं, ठीक है? और किसी व्यक्ति का नाम लिख सकते हैं, जैसे पानी में डूबने से किसी बच्चे को किसी ने बचाया है, किसी जानवर को किसी ने बचाया है, तो इस तरह से आप अपनी मर्जी से कुछ भी लिख सकते हैं, जो भी आपको आ, आपने कुछ देखा हो, सुना हो उसके बारे में, ठीक है? अब यहाँ पे पाठ में से ऐसे शब्दों को छांटिए जिनमें अनुस्वर का प्रयोग किया गया हो, ठीक है, अनुनासिका का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो ऐसे शब्द आपको छांटने हैं ऊपर से, जैसे कि अनुस्वार वाला पंद्रह, ठीक है, अनुनासिक वाला जैसे लड़ूंगी, इस तरह से आपको और शब्द छांटने हैं। तो यहाँ पे कुछ मैंने आपके लिखे हैं, तो आप देख लीजिएगा। जैसे कि पंद्रह, अंग्रेज, अंग्रेज में भी हमने देखा था कि अनुस्वार लगा हुआ है, अनुनासिक लड़ूंगी, मांग, मांगूंगी, ठीक है, हंसते हंसते, इन सब में अनुनासिका शब्द का प्रयोग किया गया है। तो आप ऐसे स्टोरी से देखकर छांट के लिख लीजिएगा, ठीक है। अब आपको बताना है कि यदि आप मैना की जगह होते ठीक है तो आग में झोंकने की बात सुनकर क्या करते? ठीक है तो आपको बताना है, अगर आप मैना की जगह होते तो आप क्या करते? इस कहानी जैसे ही और कौन कौन सी कहानियाँ हैं चर्चा करें। इसके जैसी और कौन कौन सी कहानियाँ आपने पढ़ी या सुनी है, उनके बारे में आपको अपने दोस्तों के साथ चर्चा करनी है। नाना फड़नवीस की तरह और किन किन वीरों के नाम आप जानते हैं? ठीक है, आप नाना फड़नवीस की तरह अगर और भी किसी वीर के नाम जानते हैं तो आप यहाँ बता सकते हैं। ठीक है, अपने दोस्तों के साथ आप डिस्कस कर सकते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पे एक छोटा सा थॉट दिया गया है, ठीक है, जो किसने दिया है? प्रेमचंद ने दिया है। देख लीजिए थॉट क्या है। कुल की प्रतिष्ठा विनम्रता और सद्व्यवहार से होती है, ठीक है। तो हमारे कुल की, हमारे परिवार की जो खासियत है तो उनकी प्रतिष्ठा, मान सम्मान किससे होता है? हमारे अच्छे व्यवहार से, हमारी विनम्रता से, है ना, हमारे सद्व्यवहार से, अच्छे व्यवहार से, अच्छी बातचीत करने से, दूसरों का मान सम्मान करने से, उनकी रिस्पेक्ट करने से, है ना। तो चलिए ये वाला चैप्टर आपका यहाँ पे ख़त्म होता है। अगर आपको चैप्टर पसंद आया हो तो इसे आप लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और आपको चैप्टर कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। Thank you all of you, thank you for watching.